ब्रेक के बाद अब सभी का एक बाई फिर से स्वागत है मैं हूरतनों और आप देख रहे हैं केकडी नियूज इस वक्की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं लखनाउ से आ रही है जोहां मंत्री स्वतंत्री देव सिंग का प्रयागराज दौरा आज दोपर 12 बजे सभी की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं लखनाउ से मंत्री स्वतंत देव सिंग का प्रयागराज को दौरा है आज दोपर 12 बजे वलेंटिल सम्मेलन में दोट्स सिंग सिविल लाइप रैगराज में वालेंटल सम्मेलन होगा बड़ी खबर दिल्ली से जहां आज अर्विन केज़िवाल की नया खिरासत खत्म हो गई राउजे वेन्यू कोर्ट पे पेश किये जाएंगे केज़िवाल वीडियो कॉन्फरेंसिंग के मादन से होगी पेशी सूत्रों के मुदापिक बड़ी खबर आपको बता रहें जहां आज अर्विन केज़िवाल की नया खिरासत खत्म होने की बात कही जा रही है राउजे वेन्यू कोर्ट पे पेश किये जाएंगे केज़िवाल बता दे कि वीडियो कॉन्फरेंसिंग के मादन से पेशी होगी सूत्रों के मुदाबिक ये बड़ी खबर इसनकी बड़ी खबर गोरखपुर से बता दे सीम योगी के गोरखपुर दौरे का आद दूसरा दिन हन्मान ज्येंटी के अवसरपन की पूजा अर्चना बच्चो को किया दूलार बच्चो को सीम योगी आदितनाद का गोरखपुर का दौरे का आद दूसरा दिन हन्मान ज्येंटी के अवसरपर की पूजा अर्चना गोरकनान मंदिर में हन्मान मंदिर में की आरती मंदिर में ब्रमर के दौरान बच्चों को किया दुलार बच्चों को स्यम्योगी आदितिनार दे दिया चौकलेट परूखाबाद में नामांकन सभा को संबोधित करेंगे जिले के गुरगा और देवी मंदिर मैदान में नामांकन सभा आज भास्पा प्रत्याशी मुकेश राजपूत करेंगे नामांकन इस वक्ती बड़ी खबर आपको बता रहे हैं परूखाबाद में नामांकन सभा को करेंगे संबोधित कि साथी जिले के गुरगा और देवी मंदिर मैदान में नामांकन सभा है आज भास्पा प्रत्याशी मुकेश राजपूत करेंगे नामांकन बड़ी खबर इस वक्ती द्रौपती मुर्मू का दो दिवसी दौरा आज से शुरू रिशिकेश दौरे को लेकर पुलिस में कमा हाई अलोट पर सुरक्षा के दृष्टिकाद पुलिस अधिकारियों की हुई ब्रीटिंग तैम मार्गो रूटो पर पुलिस अधिकारियों की ड्यूटि लगी बड़ी खबर इस वक्ती देराद उन से आपको बताने चाहा आज राज्ट्रौपती द्रौपती मुर्मू का दो दिवसी दौरा शुरू हो गया रिशिकेज दौरे को लेकर पुलिस महकामा हाई अलर्ट पर दिखी तुरक्षा केज गिष्टी कर पुलिस अधिकारियों की ब्रीटिंग तैम मार्गो रूटो पर पुलिस अधिकारियों की ड्यूटि लगाई गई यह बड़ी खबर थी जहां बता दे कि राजपती दौरपती मुमू का दो दिवसी दौरा आज से शुरू हो गया है रिशिकेज दौरे को लेकर के पुलिस महकामा हाई अलर्ट पर रहे वहीं सुरक्षा के जिष्टी गत्स पुलिस अधिकारियों की ब्रीपिंग बड़ी कबर बात पर से जहां पूरवांचल के माफिया डॉन मुन्ना बजरंगी की हत्या का माना CBI ने चार्ज शीट में मुन्ना बजरंगी की हत्या का किया खुलासा मुन्ना बजरंगी की हत्या में तीन पिस्टलों का हुआ इस्तिमाल मुन्ना बजरंगी की हत्या कर बाहर पेकी गई थी तीनों पिस्टल्स बरामत कार्टूज के दस खोकों की FSL रिपोर्ट में खुलासा किया गया हत्याकान में सुनील प्राटी उसके भाई समेथ कई को बनाया आरोपी बागपत की जेन में 2018 में मुन्ना बजरंगी की हत्या इसकी बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं मुन्ना बजरंगी की हत्या के मामले में जहां CBI ने चार्शीर में मुन्ना बजरंगी की हत्या का खुलासा किया मुन्ना बजरंगी की हत्या में तीन पिस्टलों का हुआ इस्तमाल वही मुन्ना बजरंगी की हत्या का बार पे की गई थी तीन ओफ पिस्टल्स बरामत कार्टूज के दस खोकों की FSL रिपोर्ट में खुलासा किया गया हत्या कांड में सुनील राठी उसके भाई समेथ कई को बनाया आरोपी बागपत की जेद में 2018 में हुई थी मुन्ना बजरंगी की हत्या बड़ी कपहिस्ट की मुरादाबाद से जाँ मुकि मंत्री योगी आदितिनाथ आज आएंगे मुरादाबाद दिवंगत सर्वेश कुमार के परिवार को सियन देंगे सांतवना अम्रोहा में जनसबा करने के बाद जाएंगे मुरादाबाद मुकि मंत्री सकी बड़ी ख़बर आपको बतारे मुरादाबाद से जहां मुक्य मंती योगि आदितिनाद आज मुरादाबाद से प्रत्याशी सर्वेश सिंग के घर जाएंगे सियन सर्वेश कुमार सिंग की हाट अटैक से हुई थी मौत दो पैर एक बच रटीस मिलट पर पोहचेंगे मुक्य मंती योगि आदितिनाद गाउं रतुपूरा पहुतेंगे मुखे मंत्री दिवंगल सर्वेश कुमार के परिवार को स्नियंदेंगे सांत वना अम रोहा के बाद जन सबा करने के बाद आएंगे मुणादा बाद बुखे मंत्री योगी आदितिना बड़ी कप बईसवार की लखनाउं से बता दे सपहा अध्यश अक्लेश आदोरा का आज अलीगार दोरा अलिगर बागपद में दौरा करेंगे अकलेश यादव, आज अलिगर बागपद में करेंगे प्रचार, इंडिया कर बंदन के प्रत्याशों के समर्थर में करेंगे जनसबा, बारा बसकर पैता अलीज मिनट पर, कोहिनूर मंच, नुमाईश ग्राउंड, अलिगर में जनसब इंडिया के बंदर के प्रत्याशों के समर्थें में करेंगे जनसभा 12 बच के 45 मिनट पर कोहिनूर मंच 29 राओन अलिगर्ण में जनसभा वहीं 2 बच के 10 मिनट पर मेरट के किवाई मोर पर अकिलेश की जनसभा होगी इस अगी बड़ी ख़बर लखनाउ से जहां वस्पा सुप्रीमों मायावती का आज मेरट अलिगर्ण दोरा आज मेरट अलिगर्ण में करेंगी चुनाव जनसभाई मायावती इस अगी बड़ी ख़बर लखनाउ से बता दे बीजेपी ने हर कार करता को दी 10 वोट निकालने की जिम्मेदारी पहले चरण में कम मद्दान को लेका पार्टी ने बनाई रण निती आगले चरणों में मद्दान प्रतिशक बढ़ाने पर बीजेपी का फोकस है मद्दान के दिन मद्दाताओं से संपर्क बूट तक पहुचाएंगे पन्ना प्रमो करताओं के साथ एक एक वोटर से करेंगे संपर्क मद्दान से पहले दो से तीम बार होगा मद्दाताओं से संपर्क बार रहने वाले वोटर को घर बुलाने को प्रयास करेंगी बीजेपी वरिश्ट नेता शक्ति केंज से अभियान की करेंगी मॉनिटरिंग प्रदेश भर के बूत जिलाच छेत असकर की नेताओं को देए गेंदेश इसकर की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जहां पन्ना प्रमो करताओं के साथ एक एक वोटर से करेंगे संपर्क जी हां बता दे अगले चड़नों में मद्दान प्रतिशक बढ़ाने पर बीजेपी का जी तोर्ट फोकस है बीजेपी ने हर पार करता पुदी 10 वोट निकाले की जिम्यदारी पहले चड़न में कम मद्दान को लेका पार्टी ने बनाई रंड नी थी मद्दान के दिन मद्दाताओं से संपर्क कर बूठ तब कहुँचाएंगे बता दे मद्दान से पहले 2-3 बार होगा मद्दाताओं से संपर्क बाहर रहने वाले वोटस को घर बुळाने का प्यास करेंगी बीजेपी वरिष्ठ नेता शक्ति केंसर वियान की करेंगे मोनिटरिंग प्रदेश भर के बूत जिलाच छेत अस्तर के नेताव को निदेश बरिकब इस वत की लखनाउ से 25 सप्रेयर को वरांसी में होगी पीडियम की महारेली बुनकर कॉलोनी मैदान में होगी पीडियम की महारेली महारेली में असुई दिर ओवेसी पल्लवी पतेल होगी शामिल पीडियम महारेली के लिए भीड जुटाने की कवायद शुरू हो गई है इस वत की बरिकब लखनाउ से बतारे चहां आने वाले 25 अप्रेल को वरांसी में होगी पीडियम की महारेली बुनकर कॉलोनी मैदान में पीडियम की महारेली की जाएगी महारेली में सुईदीर ओवेसी पलवी पटेल होंगी शामिल पीडियम महारेली के लिए भीड जुटाने की कवायत शुरू कर दी गई है इसा की बड़ी खबर गाजीपूर से जहां S.G. Manoj Sina का दो दिवसिय गाजीपूर दोरा 23 सप्रेयर को गाजीपूर पहुचेंगे S.G. Manoj Sina विक्सित भारत विशेफर संगोष्टी को करेंगे संगोधित विक्सित भारत के निमार में नई सिक्षा नीती का योगदान डालिम संबीम स्कूल में आयोजी से संगोष्टी 23 सप्रेयर को कई निजी कारक्रमों में भी करेंगे शिर्का अतने पैत्रिक आवास पर रात में विश्रांग करेंगे मनोध सिना 23 अप्रेयर को मोहनपुरा में रात्री विश्रांग करेंगे मनोध सिना 24 अप्रेयर को विबिन निजी कारक्रम में शिर्कत करेंगे सनातन धंकी प्रासंगिता विश्यपर संगोष्टी में जाएंगे उठ्थान फांडेशन की ओर से आयोजी थे कारक्रम बदलते भारत की विकात के हमारी भूमिका विशेपर संगोष्टी रेंगो पबलीक स्कूल में आयोजिते संगोष्टी कारक्रम 24 अप्रेल को वरांसी के लिए रवाना होंगे मनोथ सिना इसकी बड़ी खबर आपको बता रहे हैं मनोथ सिना के कारक्रम को ले करके जब बता दे कि कई निजी कारक्रमों में शिर्कत करने वाले हैं डालिम संबीन स्कूल में आयोजित की गई है संगोष्टी 23 अप्रेल को कई निजी कारक्रमों में भी करेंगे शिर्कत करेंगे मनोष सिना जिसके बाद इस अपुरा में रात्री विश्चाम करने के बाद 24 अप्राय को विविन निजी कार्टम में शिर्गत करेंगे सनातन धंग की प्रसंगिता विशे पर संगोष्टी में जाएंगे उत्थान फांडेशन की ओर से आयोजी थे ये कार्टम बदलते बारत की विकास में हमारी भूमिकाग विशेप पर संगोष्टिक आयोजन रेंबो पब्लीक स्कूल में आयोजी थे संगोष्टिक कार्चन 24 अप्रेयर को वरांसी के लिए रवाना होंगे मनोस तिन्हा बड़ी कबर गोरपू से जहां सीम योगी के गोरपू दौरे का दूसरा दिन हनुमान जहन्ति के आउसर पर की पूजा अर्चना गोरपनात मंदिर में हनुमान मंदिर में किया आर्थी मंदिर में ब्रवर के दौरान बच्चों को किया लाट प्रय बच्चों को सीम योगी आ अदितिनाथ का आज गोरुपुर्क का दूसरा दारा, हनुमाँ जैनथी के ओसर फर्की पूज़ा औरचना गोरटनास मंदि में, हनुमान मंदि में किया आरती मंदि में ब्रवर के दौरान, बच्छो को सिया दिलार, बच्छो को सिया म्दियों गया, अादितिनाथ नीद्ग करेंगे मुक्य मंदी शहर के सबसे बीजी बादार से निकलेगा चुनावी शो शाधा रोड ते लाला के बादार तक सीम का रोड शो किया जाएगा बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं जहां मेरत शिल्कों की बड़ी ख़बर आ रही हैं सीम योग आति जनात का आज मेरत श मुक्य मंदी शहर के सबसे बीजी बादार से निकलेगा चुनावी शो शाधा रोड से लाला के बादार तक सीम का रोड शो